हेलो फ्रेंड्स, मैं संदीप आप सब लोगों का फिर से एक बार स्वागत करता हूँ मेरे इस नए video में और हमारे YouTube Channel पे। गाइस, आज का video बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज इस video में हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं और आज का हमारा टॉपिक है self traction therapy for knee pain relief. तो गाइस, आज इस video में मैं आपको ऐसे एक टेक्निक, ऐसे एक traction therapy बताने वाला हूँ, जो थेरेपी अगर आपका नी पेन हो रहा है और उसकी वजह से आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है तो उसको इंस्टेंटली कम करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो गाइस, जब भी नी पेन होता है तो हर नी पेन का कॉज अलग होता है, उसका ट्रीटमेंट, उसके सिम्टम सब कुछ अलग होता है। काफ़ी बार मैंने देखा है पेशेंट नी पेन के रिलेटेड हमारे पास आते हैं तो उनको ये समझ में नहीं आता, ये पता ही नहीं होता कि उनका नी पेन किस वजह से हो रहा है और वो कोई भी एक्सरसाइजेस फॉलो कर लेते हैं और काफ़ी बार ऐसे देखा गया है कि उनका नी पेन बढ़ चुका है because of wrong exercises. तो गाइज, आपको आपका नी पेन किस वजह से हो रहा है ये जानना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपको नी पेन का कॉज पता चल गया तो उसको क्या ट्रीटमेंट देना है, क्या एक्सरसाइज देना है, ये जानना या समझना बहुत ईजी हो जाता है। तो गाइज, हमने इसके रिलेटेड ऑलरेडी हमारा जो नी पेन रिलीफ सीरीज है उसका जो फर्स्ट video हमने बनाया था उसमें हमने यही डिस्कस किया था कि नी पेन होने के क्या क्या कॉजेस होते हैं। अगर आपने अभी तक video नहीं देखा तो उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वो जरूर जाके देखिए। तो गाइज, अब जो traction therapy मैं आज मैं इस video में आपको बताने वाला हूँ वो हमें कौन से नी पेन के condition में करनी है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये traction therapy हर नी condition में नहीं करनी, कुछ स्पेसिफिक नी condition है जिसमें traction therapy बहुत हेल्प करती है। तो नी पेन होने का जो सबसे कॉमन और जो सबसे बड़ा रीजन हमेशा लोगों में देखने को मिलता है वो होता है Knee Osteoarthritis. अगर आपका नी पेन ऑस्टियोआर्थराइटिस की वजह से हो रहा है तो ये traction therapy आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। इसके बाद काफ़ी लोग ये कंप्लेंट करते हैं कि जब वो वॉक करने जाते हैं, रनिंग करने जाते हैं या कभी चेयर से उठने की कोशिश करते हैं, बैठते, तो काफ़ी बार लोगों को उनका जो Knee joint होता है उसमें एक जकड़न सी फील होती है, एक स्टिफनेस सा फील होता है और उसकी वजह से काफ़ी बार वहाँ पे पेन होता है। तो गाइज, उन लोगों के लिए भी ये जो traction therapy है ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। अब हम ये देख लेते हैं कि ये जो traction therapy है ये नी पेन के कौन से condition में बिल्कुल नहीं करनी। अगर आपका नी पेन किसी स्पेसिफिक रीजन से हो रहा है, जैसे आपका कोई लिगामेंट का प्रॉब्लम है, ACL ligament, MCL या PCL, कोई भी लिगामेंट रिलेटेड injury है या कोई भी टेंडनाइटिस आपके नी में है, उसके अलावा अगर आपके नी में कभी गिरने की वजह से, जर्क आने की वजह से स्वेलिंग आ चुकी है, वहाँ के सॉफ्ट टिश्यू डैमेज हो चुके हैं, तो उस condition में traction therapy बिल्कुल नहीं करनी। तो गाइज, जो भी कंडीशंस मैंने अभी आपको बताई जिसमें traction therapy नहीं करनी, ये सारे condition के ऑलरेडी हमने काफ़ी सारे video बना के हमारे YouTube Channel पे अपलोड कर दिए हैं। आप अगर हमारे चैनल को विजिट करोगे तो वहाँ का जो प्लेलिस्ट है उसमें आप जरूर नी पेन रिलीफ सीरीज को जो प्लेलिस्ट है उसको विजिट कीजिए। ये सारे condition के रिलेटेड हमने डिटेल में video बना के वहाँ पे अपलोड कर दिए। आप video देखिए, अगर आपको स्पेसिफिक condition है तो वो video आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। अब ये traction therapy हमारा नी पेन कम करने में हमें कैसे हेल्प करने वाली है ये जान लेते हैं, क्योंकि इसका बेस जब तक हमें पता नहीं चलेगा तब तक ये थेरेपी करनी कैसे है ये समझना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो गाइस, जैसे मैंने बोला था कि ऑस्टियोआर्थराइटिस की केस में अगर आपका नी पेन हो रहा है तो उसको traction therapy बहुत हेल्प करने वाली। जब भी ऑस्टियोआर्थराइटिस होता है तो उसमें होता क्या है, जो हमारे दो बोन होते हैं जिसको हम बोलते हैं थाई बोन, जो हमारा फीमर होता है और जो हमारा टीबिया होता है, तो ये हो गया, मान लो कि हमारा Knee joint है, ठीक है।
अब ऑस्टियोआर्थराइटिस के केस में होता क्या है, हमेशा जो कार्टिलेज होता है जिसको हम आर्टिकुलर कार्टिलेज बोलते हैं, ये कार्टिलेज वेयर एंड टेयर हो जाता है। इसमें फ्रिक्शन होने की वजह से इसका थिकनेस धीरे धीरे कम होने लगता है। अब जैसे ही थिकनेस कम होने लगता है तो दोनों बोन एक दूसरे के पास आना शुरू कर देते हैं और पास आने की वजह से काफ़ी बार अगर आपका वेयर एंड टेयर बहुत ज़्यादा है तो एक दोनों बोन एक दूसरे के ऊपर ऐसे रब करना शुरू कर देते हैं। जब भी आप चलते हो बैठते हो तो उस केस में दोनों बोन एक दूसरे के ऊपर घिसना शुरू कर देते हैं। ये कंडीशन बहुत पेनफुल होती है। तो गाइज जब भी लोग ऑस्टियोआर्थराइटिस की वजह से हमारे पास नी पेन ट्रीटमेंट के लिए आते हैं तो बहुत कॉमनली लोगों के एक मिसकंसेप्शन हमें सुनने को मिलता है। आपको भी शायद आपने भी ये सुना होगा, लोग हमेशा बोलते हैं कि सर मेरे नी में क्या बढ़ गई है इसलिए मुझे नी प्रॉब्लम हो रही है। गाइस हमेशा के लिए याद रखिए, मैंने ऑलरेडी जो भी video बनाई उसमें भी बोला था, नी में गैप कभी भी बढ़ती नहीं, हमेशा कमी होती है। जो भी आर्टिकुलर कार्टिलेज होता है वो घिस जाता है, घिसने की वजह से दोनों बोन एक दूसरे के पास आने लगते हैं और वो फ्रिक्शन करने लगते हैं, इसीलिए तो नी में प्रॉब्लम होता है। ये traction therapy हमारा जो गैप कम हुआ है उसको बढ़ाने के लिए, हल्का सा बढ़ाने के लिए हेल्पफुल होने वाली है। तो अगर आपका गैप बढ़ रहा है तो उल्टा यही तो हम चाहते हैं कि गैप बढ़े, ताकि आपका जो बोन एक दूसरे के ऊपर घिस रहे वो घिसे नहीं। तो ये दिमाग से निकाल दीजिए कि हमारे नी में गैप बढ़ गई इसलिए प्रॉब्लम हो रहा है। गैप हमेशा कम होती है इसलिए प्रॉब्लम होता है। तो ये traction therapy यही करने वाली है, जो बोन एक दूसरे के ऊपर घिस रहे उसको हल्का सा ये जो गैप है उसको बढ़ाने में हेल्प करने वाली है, ताकि जब हम चलेंगे कुछ भी एक्टिविटी करेंगे तो ये बोन एक दूसरे के ऊपर घिसे नहीं और जो भी उसकी वजह से पेन हो रहा है वो पेन कम हो जाएगा। तो गाइज अब हम ये देख लेते हैं कि ये थेरेपी करनी कैसे है। तो गाइज जो भी traction therapy आज हम यहाँ पे देखने वाले वो हमें तीन स्टेजेस में, तीन स्टेप्स में करनी है। मैं सारे स्टेप्स स्टेजेस दिखाने वाला हूँ, जिस सीक्वेंस में मैं दिखा रहा हूँ वैसे आपको फॉलो करने का है, ठीक है। तो जो सबसे पहला स्टेप आता है उसमें क्या करना है, आपको मैट लेके ज़मीन के ऊपर ऐसे बैठना है। अगर आप नी पेन की वजह से काफ़ी लोग ज़मीन के ऊपर नहीं बैठ पाते हैं तो अगर आपके पास बेड है तो बेड के ऊपर आप कर सकते हो। तो आप सबसे पहले जो स्टेप है उसमें आपको क्या करना है, ऐसे ज़मीन के ऊपर मैट लेके बैठना है या बेड के ऊपर भी बैठ सकते हो। बैक को स्ट्रेट रखना है और जिस नी को आपको ट्रैक्शन देना है, मान लो मुझे लेफ्ट नी को ट्रैक्शन देना है तो मैं क्या करूँगा, राइट लेग को ऐसे सीधा रख के मेरा जो लेफ्ट नी है उसको ऐसे फोल्ड कर लूँगा, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, बैक कंप्लीटली सीधी चाहिए गाइस, क्योंकि क्या होता है काफ़ी बार इसको पुल करते हैं ना तो लोअर बैक के ऊपर प्रेशर आता है। तो आपको दोनों फिंगर को ऐसे इंटरलॉक करके यहाँ पे होल्ड करना है एंकल के पास। अब बैक सीधा रख के आपको ब्रीदिंग चालू रखनी है। तो धीरे से जितना आपको कंफर्टेबल है उस हिसाब से आपको क्या करना है, यहाँ से पकड़ के आपको पैर को आपकी तरफ खींचना है, ठीक है। अब जितना आप खींच सकते हो उतना आपको खींच के इसे होल्ड करके रखना है। बैक सीधा रखिए। आप जिन लोगों का पेट बहुत बड़ा होता है उन लोगों के खींचने में बहुत दिक्कत होती है, क्योंकि पेट की वजह से वो खींच नहीं पाते। तो आप पेट कम करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि वो भी एक रीज़न होता है नी पेन का। तो आपको ये पकड़ के ऐसे होल्ड करके रखना है पंद्रह से बीस सेकेंड और ब्रीदिंग शुरू रखना है। अब इसमें क्या करना है, पंद्रह बीस सेकंड करने के बाद ये हो गया फर्स्ट। अब इसको धीरे से रिलीज करना है।
अब वैसे स्टेप्स फर्स्ट ही चल रहा है, इसमें भी थोड़े थोड़े पॉइंट आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है। अब इसमें सेकंड टाइम क्या करना है, आप जब इसको पैर को ऐसे आप पकड़ के खींचोगे तो आपकी जो टोज है उस टोज को आपको अंदर की तरफ ऐसे इस पैर की तरफ राइट लेग की तरफ ऐसे मोड़ना है, ठीक है। अब मोड़ने के बाद आपको अगेन सेम इसको ऐसे पुल करके रखना है। ध्यान रखिए कि अंदर की तरफ मुड़े होने चाहिए और फिर से होल्ड करना है पंद्रह से बीस सेकंड। अब गाइस जैसे आपको चार से पाँच इसके काउंट्स करने हैं पंद्रह बीस सेकंड होल्ड के, और ब्रीदिंग शुरू रखना है, फोकस करना है पूरा एंड धीरे से इसको रिलीज करना है। तो ये था हमारा फर्स्ट स्टेप। अब इसको जो जिन लोगों के बहुत ईजी जा रहा है, जिनका फ्लेक्सिबिलिटी अच्छा है, तो उसको थोड़ा एडवांस करने के लिए आप ऐसे किसी सॉफ्ट टॉवेल को यूज़ कर सकते हो। आपको क्या करना है, सेम चीज़ करनी है बट इसके साथ अभी क्या करना है, इसको नी के यहाँ पे रख देना है, ठीक है। रखने के बाद फिर से फोल्ड करके पैर को दोनों हाथों से यहाँ पे पकड़ना है। अब टोस को अंदर की तरफ इस तरफ ऐसे रोटेट करना है और रोटेट करने के बाद धीरे से आपको अगेन बैक स्ट्रेट रख के इसको ऐसे पुल करना है। तो पुल करने से क्या होता है, इस टॉवेल के रखने की वजह से यहाँ पे गैप क्रिएट होता है और जब आप पुल करते हो तो ऐसे बहुत अच्छा सा ट्रैक्शन हमारे Knee joint को मिलता है। तो बैक सीधा रखिए एंड ऐसे होल्ड करके अगेन पंद्रह से बीस सेकंड होल्ड करना है। टोज आपके अंदर होने चाहिए, बैक स्ट्रेट एंड खींचना है पंद्रह बीस सेकंड के लिए। तो ये था हमारा फर्स्ट स्टेप, फर्स्ट स्टेज। अब हम देखते हैं हमारा सेकंड स्टेज। तो गाइज self traction therapy का जो सेकंड स्टेज है उसमें हमें क्या करना है, आपके पास अगर कोई बेड अवेलेबल है तो बेड के ऐसे एक साइड में खड़े होना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, जो टॉवेल हमने लिया था उसका रोल बना के आपको क्या करना है, जिस नी को आपको ट्रैक्शन देना है उस पैर को ऐसे बेड के ऊपर रख देना है। अब आपका जो एंकल जॉइंट है वो बेड के एग्जैक्टली यहाँ पे एज पे होना चाहिए ताकि उसके ऊपर प्रेशर नहीं आएगा जब हम ट्रैक्शन दे रहे तब। अब आपको क्या करना है, इसको यहाँ पे रख के फिर ऐसे रख देना है, ठीक है। अब आपको क्या करना है गाइस, दोनों हाथों का सपोर्ट लेना है और जो आपका दूसरा पैर है जो नीचे रखा है उस पैर को हल्का सा पीछे लेके अब आपको धीरे से अपने जो अपर बॉडी है उसको पीछे की तरफ ऐसे ट्विस्ट करना है और जो नीचे वाला पैर है उसको हल्का सा बेंड करते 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 आपको नीचे जाने की कोशिश करनी है। जितना आप नीचे जाओगे उतना आपका जो Knee joint है ये टॉवेल रखने की वजह से क्या होता है, उसमें अच्छे से ट्रैक्शन आ जाता है और जो भी अपना दोनों बोन पास आते हैं जिसकी वजह से फ्रिक्शन होकर पेन होने लगता है, तो ये traction therapy धीरे धीरे क्या करती है, वो जो नी का गैप है उसको बढ़ाने की हेल्प करती है, उसकी बढ़ाने की कोशिश करती है। तो गाइस बैलेंस बना के रखिए। अब काफ़ी बार क्या होता है, लोगों के काफ मसल बहुत टाइट होते हैं, तो जब भी हम ये रोल यहाँ पे रखते हैं तो काफ में एकदम से प्रेशर आ जाता है और पेन शुरू हो जाता है काफ में। इसलिए आप अगर ऐसा प्रॉब्लम है तो इस रोल को थोड़ा सा कम रखिए, ठीक है। जो भी रोल अभी मैंने यूज़ कर रहा हूँ इससे और थोड़ा कम रखिए ताकि धीरे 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 आपको प्रैक्टिस से प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। फिर से देखिए, मैंने पैर को ऊपर रखे, दूसरे पैर को पीछे लिया, हाथों का सपोर्ट लिया और धीरे से ऐसे नीचे वाला जो पैर उसको फोल्ड करके मैं नीचे जाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब गाइज इस कंडीशन को, इस टेक्निक को आपको होल्ड करना है 15 से 20 सेकेंड के लिए और ऐसा 3 से 4 बार करना है। तो गाइज self traction therapy का जो थर्ड और लास्ट स्टेज होने वाला है, ध्यान से देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। जितना प्रॉपर वे में होगा उतना इसके रिजल्ट हमें अच्छे मिलेंगे। अब आपको क्या करना है, उसके लिए हमें चाहिए एक थेराबैंड। मैंने इस थेराबैंड का ऐसे लूप बना के, यहाँ पे ऐसे नॉट बना के और ये बेड का जो पैर है नीचे उस पर यहाँ पे फंसा दिया है, ताकि जब हम ट्रैक्शन लेंगे तो यहाँ से फिसलेगा नहीं। आपके पास अगर बेड अवेलेबल नहीं है तो आप किसी हुक को लगा के इसका ट्रैक्शन ले सकते हो। अब आपको क्या करना है, जिस पैर के नी को ट्रैक्शन देना है उस पैर को इस थेराबैंड में फंसाना है। अब इसको फंसाना कैसे, ध्यान से देखिए, मैं पास से दिखाता हूँ। आपको क्या करना है, आपके पैर को ऐसे अंदर रखना है, ठीक है, ऊपर से अंदर रखना है। फिर थेराबैंड को ऐसे ऊपर लेके आपको इसको ऐसे क्रॉस करना है। क्रॉस करने के बाद आपके जो भी टोज है उसको ऐसे बाहर निकालना है। अब ये क्रॉस क्या करेगा, हमारा जो भी एंकल है उसको होल्ड करके रखेगा और ट्रैक्शन में हमारी हेल्प करेगा। अब आपको क्या करना है गाइस, आपके पैर को ऐसे फोल्ड करके, जो दूसरा वाला पैर है उसको फोल्ड करके आपको धीरे से आपकी बॉडी को पीछे की तरफ खींचना है। आप दोनों हाथों का सपोर्ट लेके आपको क्या करना है, धीरे धीरे जितना पॉसिबल है उतना आपको आपके पैर को ऊपर की तरफ खींचना है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, वो जो थेराबैंड है उसमें रेजिस्टेंस है, वो आपके पैर को उसकी तरफ खींच रहा है और हम क्या कर रहे हैं, Knee joint को अपनी तरफ खींच रहे हैं। तो दोनों वे में जब इस पे फोर्स लगेगा अपोजिट डायरेक्शन में, तो जो भी हमारे नी में गैप कम हुआ है तो हम गैप बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। एक दिन का काम नहीं है, काफ़ी बार सेटिंग लेने पड़ेंगे तब जाके आपका जो भी प्रॉपर टेक्निक है उसके हेल्प से आपका जो भी नी में गैप कम हुआ था, फ्रिक्शन हो रहा था चलते टाइम बैठते टाइम, वो धीरे धीरे गैप बढ़ने की कोशिश हम कर रहे हैं। जैसे उसमें हल्का सा गैप बढ़ेगा तो जो भी नी का जो पेन हो रहा है because of friction, तो धीरे धीरे कम होना शुरू हो जाएगा। तो गाइज इसको ध्यान से देखिए, हाथ की हेल्प से हमें पैर को फोल्ड करके, इस पैर को इसलिए फोल्ड करना है ताकि ये करते टाइम हमारे लोअर बैक के ऊपर प्रेशर नहीं आएगा और लोअर बैक पे नहीं होगा, तो इसलिए इसको कंपलसरी फोल्ड रखना है। और धीरे से आपको जितना पॉसिबल है उतना बॉडी को पीछे खींच के आपको बस इसको होल्ड करना है 15 से 20 सेकंड के लिए, ठीक है। या अगर आप 15-20 सेकंड आपको नॉर्मल लग रहे हैं तो आप इसको 30 सेकंड से लेके 1 मिनट तक भी होल्ड कर सकते हो। तो गाइज ऐसे इसके आपके, अ, 7 से 8 रिपीटेशन या 10 रिपीटेशन आप मैक्सिमम इसके कर सकते हो। आप इसको सुबह शाम 2 टाइम करो, जितना टाइम इसको करोगे उतना इसके रिजल्ट बहुत अच्छे से आएंगे। बट मैक्सिमम 2 ही टाइम करना, पूरा दिन भर इसको वैसे बांध के नहीं रखना है। एक तो सुबह और शाम 2 टाइम करना है ताकि इसके जो भी रिजल्ट है वो हमें जल्दी से जल्दी मिलेंगे और जो भी हमारा नी पेन है उसको कम करने में बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। तो guys I hope self traction therapy के जो भी 3 स्टेजेस मैंने आपको यहाँ पे बताए वो आपको पूरी तरह से समझ में आए होंगे। तो मैं फिर से एक बार रिपीट करता हूँ, अगर आपको नी में कोई स्पेसिफिक इंजरी है, कोई ऐसे लिगामेंट टेयर है या फिर कोई टेंडनाइटिस है, कोई मसल इंजरी है, तो ये ट्रैक्शन थेरेपी बिल्कुल ना करें। बस आपका ऑस्टियोआर्थराइटिस की वजह से नी पेन हो रहा है, नी में बहुत ज़्यादा जकड़न है, स्टिफनेस है, तो ये ट्रैक्शन थेरेपी ज़रूर कीजिए। तो गाइज I hope जो भी इन्फॉर्मेशन आज मैंने आपको देने की कोशिश की आपको पूरी तरह से समझ में आ गई। इसके अलावा अगर आपके कोई भी क्वेश्चन है, क्वेरीज है, तो आप मेरा नीचे नंबर दिया हुआ है उसके ऊपर मैसेज या कॉल करके मुझसे बात कर सकते हो। तो गाइज अब हम मिलते हैं हमारे अगले video में ऐसे किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।